हमारे साथ में सीनियर एड्वोकेट जॉक्टर एपी सिंग है सर सीमा हैदर को लेकर आपने राश्टपती से अरजी दाकिल किया है कि नागरिक्ता भारती ये मिले हमने जो याचिका लगाई है देश की महामारे राश्टपती जी कहा है सीमा मीना बाइफाफ सचिन मीना चार स साल पहले जब सीमा हैदर थी और जब तलाक दिया गया था तो हैदर ने कि ये दूसरी बीवी थी सेकर्ड इनकी पहली शादी थी निकाह था पहली बीवी से जो बच्चे थे उनको तो अपने साथ रख रहा है अभी बी दूसरी बीवी के चारों बच्चों को छोड़े की ऑसके सीमा आने कि इन बच्चों को तो अपने साथ रख़ लो बच्चों है तीन बेटियां है एक बेटा है सोचिये और पाकिस्तान जैसी धर्थी से आना जहां महिला को आपने देखा कई बार महिलाएं कहती हैं कि पायदान समझा जाता है उसको ऐसे इस तरह से बाते हैं तो ये जो है ये तो भारत में है मानि मोदी जी ने जो ट्रिपल तलाक बाला और मानि सरवच नैले ने ये काम किया तो महिलाएं इस देश की सुरक्षित भी हैं से लेकिन इस ताक सही है कि जिस महिला लेकर तमाम सुरक्ष अजनसियां उनको शक है कि सिक्योर्टी को लेकर कुछ गड़बली हो सकती है महिला के जरिये उसको भारत शाम को भारत की नागरिश्टा और ये तो नामी गिरामी नाम हो गए अब आप आईए 75 साल 1948 Citizenship Act के बाद की बात करिए इस देश में हजारों पाकिस्तानी बंगलादेशी अफगानिस्तान के अगर हिंदू मुसलिम की बात कहें करना नहीं चाहता मैं लेकिन वो भी उनको नागरिक्ता इस देश के सिस्टम से मिली है और वो तो उसने अपना धर्म परिवर्तन किया नेपाल में आके हिंदू धर्म ग्रहन किया हिंदू धर्म से प्रभावित थी भारत देश से प्रभावित थी भारत सरकार से प्रभावित थी क्योंकि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नाम आंदोलन मूव्मेंट भारत में ही है सब का साथ सब का विकास सब के साथ विश्वास और सब के साथ न्याय भारत के प्रधानमंत्र होते हैं लेकिन अगर सचिन के जगह पर कोई मुस्लिम शक्स होता और सीमा साथ में आती धर्म परिवर्तन करके या सीमा धर्म परिवर्तन नहीं भी करती तो क्या उ एंगल रखा साहिल जेल में है क्या साहिल के परिवार के साथ किसी ने बोला नहीं बोला 32 टुकड़े करने वाली आपने वो देखा दर्श्चे मुंबई की लड़की आती है हमारे धर्म के इंगल की बात नहीं है प्यार की बात है यहां सिरी फर्याद लैला मजनु ही राजा का इतिहास रहा है क्या धर्म की बात अब भी पिछले जुनों 2022 की बात है बिहार की आरती यादवर छोटू यादव की प्रेम कहानी सब ने देखी तो अगर 2023 में सीमा और सचिन की इस प्रेम कहानी को आगे मिलता है सहारा तो क्या बुराई अब लोग तो यह भी कहते हैं यह चार बच्चे इसके नहीं है महिलाओं की आदत उम्र के वारे में तो मैं कह दूँ मुझे बहुत अच्छा नुबाब है महिलाएं अपनी उम्र कभी सीधी सही नहीं बताती है यह तो पुरुष है जो अपनी उम्र बताता रहा है हम आपको देश के ऐसे मेंबरा पार्लेमंट का बता देते हैं जो 2014 में चुनाओ लड़ा और 2019 में दुबारा चुनाओ लड़ा और जो उम्र भरी गई एफिडेविट में तो 2014 में पांस साल का गई तो महिला तो महिलाओं के साथ यह बात हो जाती है ऐसा हो जाता है यह कोई बड़ी समस्या की बात नहीं हाँ मैं मानता हूं उसके आने का रास्ते के तरीका थोड़ा गलत था वो नेपाल मुसका विवा हुआ हिन्दुरित रिबास से उसके बाद भारत की बहु बनी तो नेपाल और भारत का रोटी और बेटी का रिस्ता है वो पासपोर्ट बीजा अलगता नहीं है उसे आगई भारत में अब भारत में रह रही आते ही उसने दियम बुलंद शहर को अप्लिकेशन वूप की मैरिज रेजिस्ट्रेशन के लिए की सात में citizenship प्रात करने के लिए अप्लिकेशन थी उसने दिया किया लिग गया इसी समय पुलिस action हुआ F.I.R. दर्ज हुई, F.I.R. दर्ज होती है, 16, 14 Foreigner Act में होती है, 120 V में दर्ज होती है, उसको पुलिस का स्टडी में भेजा गया, उसको जुडिशिल का स्टडी में जेल भेजा गया, उसके बाद अन्रेवल कोट उसे बेल देती है, कि बल सीमा को नहीं, सचिन को भी बेल देत क्या पाकिस्तान से गोलियां नहीं आती, क्या पाकिस्तान से आतंकवादी नहीं आते, क्या पाकिस्तान से गांजा चरस अपीन नहीं आती है, क्या पाकिस्तान से नकली करंसी नहीं आती है, बताएं आप मना करें, क्या पाकिस्तान से कांधार कांड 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 काबुल के लिए चला था हाई यक हुआ इस देश की सबसे सुरक्षित जेल जहां आतंकवाधी बंद थे उन आतंकवाधियों को छुड़ाया गया छुड़ा के कांधार में ले जाके छोड़ा गया और वही आतंकवाधी आपके लिए नासूर बने 26-11 और संसत हम लेके होता है आतंकवाधी छोड़े जाते हैं आज आपको यह आतंकवाधी दिख रही है एक चीज बताए है कि पाकिस्तान से धंकिया आई वहाँ पर हिंदू मंदिरों के खिलाफ वहाँ पर तोड़ फोड़ हुई तमाम तरीके से चेतावनी दी जा रही है इस प्रकरण के कि आपको दिया है मंदिर 75 साल में तोड़े गए हैं क्या पाकिस्तान में किसी हिंदू महिला का विवाह करा के उन्होंने हिंदू के साथ किया है धर्म परिवर्तन होता है लड़कियों के साथ अपमान और प्रतार ना होती है और मंदिरों को तोड़ा जाता है 75 साल क्या चा चाहते जो नागरिक्ता हजारों लोगों को मिल गई मैंने अपनी पिटिशन में लिखा है हजारों लोगों को जो भारत की नागरिक्ता मिली है जो पाकिस्तान बंगलादेश और अफगानिस्तान से तक आए हैं और मुस्लिम धर्म के हैं उनको भी नागरिक्ता मिली है तो फि दिला है उसके साथ तो तीन से छे साल तक की बच्चिया तीन बच्च और एक बच्चा है लेकिन आप सवाल उठते हैं उसके साड़ी पहनने पर बिंदी लगाने पर तुलसी की पूझा करने पर हिंदी बोलने पर हिंदी तो दुनिया की भासवा माचीत का लहजा और तरीका जो है वो लगता है कि वह पाकिस्तानी नहीं है जैसे पूरी तरीके से ट्रेंड किया गया है इतने भरके मेरी प्रिटिशन में दस पेज भरके डाकूमेंट हैं सब डाकूमेंट ATS को दे दिये वरिफिकेशन करिए और मैंने तो अपनी प्रजिशन में यहां तक लिखा है, आप CBI से जाँच कराईए, आप NIA से जाँच कराईए, आप RAW से जाँच कराईए, आप पाकिस्तान के दूतावास में अपने दूतावास का उसके प्रियोग करके जाँच कराईए, आप नेपाल के दूतावास से अपने जाँच कराईए दुवई के दूताबाद से जांच कराईए और इतना नहीं आप सीमा का पॉलिग्राफी टेश्ट कराईए ब्रेन मैपिंग टेश्ट कराईए और उसके बच्चों के लिए कहा जाता है बच्चे उसके नहीं आप बच्चों का भी DNA कराईए अगर यह सब को सही निकले तो मिश्वास रखें एक चीज बताईए सिंग साब कि जिस महिला को लेकर अब यह तमाम एजन्सिया जाच कर रही है उस महिला को पहले ही भारतिया नागरिता कैसे मिल सकती है आपने अर्जी भी दे दी मैंने संरक्ष्य मागा है मैं उसने कहा देश की महान देश भारत है और यहां जी और जीने दोका सिधांत चलता है यह पाकिस्तान में नहीं चलता है यहीं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का अभियान चलता है हमारे देश के उसने पता कितनी बड़ी बात कही कि मने का हिंदू धर्म क्यों तूने ग्रहन किया कई आपके धर्म में जब भी पू नहीं नहीं करता अपने बहु और नाती पोते की बात नहीं करता यह विश्व के कल्लार की बात करता है और हमारा पाकिस्तान आप के हां तंकवादी भेजता है सोचिया सोला गारा होता है सहंसद हमला होता है बुलवामा होता है इतने बड़े-बड़े कांड होते हैं तो य अरजी में क्या है यही सब कुछ लिखा है बहुत लंबी चौणी अरजी है लेकिन खास बत क्या है कि उसको नागरिकता दिलाने के लिए जो प्रयास कर रही है उसमें मदद की जाए जाच और अधिक मुची एजनसियों से की जाए और जो उस पर आतंकवादी और ISI का stigma लगता है, वो खतम किया जाए, जांच हो, निर्दोष हो, तो इसको माना जाए, दोशी है, तो बड़ा से बड़ा दंड लिए जांच एजेंसियों के रिडार पे तो ही, अगर दोशी पाई जाती है, किसी तरीके से, जादेना आप, बेल पर है, भागी नहीं है, अ भी बात है, यह समझ, ध्यान देने बाली बात है, इस देश में महिलाओं का सम्मान, वो कहती है, हमारे आपके देश में तो सीता, साबितरी, गारगी, अप आला, अनुसुया, रजिया, सुल्ताना, जांसिक, रानी, लक्ष्मिबाई, और पदमाबती, और हाडा, रानी का बात की जाती है, हमारे यहां तो इतनी आजादी नहीं है, मैंने का हमारे देश की तो बात अलग है, हमारा देश तो महिलाओं को सम्मान देता है, हमारा देश तो महिलाओं के प्रति बहुत अच्छा भाव रखता है, और यह दिख भी रहा है, सीमा के सचिन से प्यार, उसक से सम्मान मिल लहा है सबसे इज़त मिल लही है और उसके लिए आवश्यक भी है कि जरूरी है और हो ना चाहिए और सीमा बहुत कम पढ़ी लिखे है जैसा कि उसने बहुत बार इंटर्वियू कहा कि पांच मी तक पढ़ी हूं तमाम चीजें वो बता रही है सोशल मीडिया पर बता किया लगना मिलने के लिए तो डोनेशन चाहिए होता है कुई बच्रीआ लेने के लिए तो donuts और फीस देकी जाती है योगेता के लिए कभी है जीनूरी मदुवाला बैजंति माला नर्विस्द्थ और जो स्वर्च्वाशमागमयरी रही है लसा मंगेश्करचि घanı उ उनकी कल उनकी योगता थी उनों डिग्रिया नहीं लिए वस्ति की छात्र छात्रा हमारे देश में इसे कितने सांसत विधायक राजिनीती में हुए फूलं देविश की योगता थी ऑर उसने कहा मैं देश की संसत में बैठ सकती हूं अगर मैं साइन करना जानती होती तो पता मी गृह मंतरी भी वह बन जाती हैं, देश की बड़ी बंचायतूं के मानी सदस रहे हैं। योगता को आप डिग्रियों से नहीं आख सकते योगता को आप इस माबले से नहीं आ सकते हां उसने प्यार किया है उसने विश्वास किया है उसके साथ भरोसे का खून नहीं होना चाहिए उसको आगे भी इस बात का ध्यान रखना लोगों को पड़ेगा जो उसको बना देते आतंकवादी उसको बना देते हैं आई एसाई का सदस्य आप रॉस से जाज कराइए नाइए से जाज कराइए जित ना अधिक आप कर सकते हैं सब की जिए कोई बना नहीं कर रहा है मैं कह रहा हूँ लाइड टेक्टर टेश कराओ ब्रेंड मैपिंग कराओ पोलिग्राफिक कर अच्छे सचे दाइरेक्टर बठा लों पूल टीम बठा लो यह लोग एक डायरेक्टर होते हैं पास एसल की जो इनट होती हैं उनको बुलाओ लैप से एसल लैप बुलाओ आपने सीमा को समझाया है और सीमा ने क्या कहा है उसने यही कहा भाईया हमें देश के महमिम राष तुलसी माता की पूजा करती है, यहां की धार्मिक रित्रिवाज को मानती है, लोगों की इसमें बुरा लगता है, लोगों को हजम नहीं होती है, वो सारी अच्छी क्यों पहंती है, अरे उसने जब माना है कि माथे के सिंदूर और बिंदिया और हातों की चूडियां और पैर कि यह जारे हैं उसने कहा मैं तो लगातार मुझसे इतनी पूस्ताज हो चुकी है अभी परसों हुई ददस घंटे की गयार हमने सब पूस्ताज करो बच्चों को ले जाओ सब को ले जाओ जो पूछें वो बताओ सारे डाकुमेंट उसके पास हैं सारे वेरिफिकेशन चीजे कराओ जो उसे माताओ सबको ससस बताओ उसने का जनम से लेकर जितनी बातें हमें याद की मने अब तक की सारी बता दी मने कहें और फीं कोई पूंशे तब भी बताओ साही है तो उसकी मदद करो गलफ है इस देश में तो ऐसा तो है ओक उतंक वादी नहीं आपको लगता है को निर्दोश है इनोसेंट है मुझे लगता है क्यों ऐसा आतंक वाद करने आएगी आएसाई की सदस्य आएगी अपने पेट से जनम किये हुए चार-चार बच्चों को नहीं लाएगी तीन चार-पांच शे साल के बच्चें को दुद्मुहे बच्चों को कद अ Shukamu नहीं लाएगी अपने सारी काज़ुह ने के नहीं आएगी अपना सब कुछ सौन्त नहीं देगी ऐट इसको सदस्तिता के लिए अपलाई नहीं करेगी ना अगरिक्ता के लिए मैं इसके लिए रजिस्ट्रेशन के लिए बुलंद शर्कूर नहीं जाएगी अरे साब अब इतना भी मत करो प्यार में युद्ध में राजनीत में थोड़ी बहुत अगर कोई कमी भी हो जाती है तो इतना तो समझ लो, इतना तो चली आता है ना प्यार में, युद्ध में, राजनीत में, अगर ये ना चले तो प्यार अंधा क्यों कहा गया है? प्यार मैं नहीं सपोर्ट में देश प्यार की धरती रहा है अब क्या मैं ने लैला मजरू सीरी फरियाद और ही रांजा को देखा नहीं इसको भी छोड़ दें ज्हिवे मिसाल बनेगी इसमें लिखा जाएगा आपका भी opening लिखा चैनल भी लिखा जाएगा, आपकी वरिष्टता के आधार पे भी लिखा जाएगा, या आपने भी उसमें अपनी हिस्सेदारी को निभाया, अपने काम को किया, और सब कुछ होना चाहिए, और मानिये, देश की महमेम राश्रपती जी, सब की है, सब का अधिकार है, सब की लि सब का विश्वाय सब के साथ ने आए, उसमें तो लिखे ही हिंदू-मुस्लिम का विकास, हिंदू-हिंदू का विकास, नहीं, मोदी जी तो पुरी दुनिया के लिए काम करते हैं, वन अर्थ, वन फैमिली, वन फूचर किसने कहा, यह वसुधायब कुटुमकम का नारा दे इने वाला ही कह सकता है, जिसने आज से बरसों पहले वसुधायब कुटुमकम का नारा दे दिया, और फिर दुनिया को 2013 में दिखा दिया, कि G20 सम्मिलन की चमता अगर्देश का प्रदानमंत्री मोदी रखता है, तो वन अर्थ, वन फैमिली, वन फूचर की संकल्पना भी आगर्देश से लूचर की संकल्पना गार्देश प्रदेश प्रदेश के वन फूचर का प्रदेश प्रदेश